Hello friends, welcome back to my channel technical show time. तो फ्रेंड्स, दीपावली का टाइम चल रहा है, आप सभी लोग अपने घर की सफाई कर रहे होंगे, क्लीनिंग कर रहे होंगे और अपने Led tv को भी आप ज़रूर से क्लीन कर रहे होंगे। अक्सर काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि अपने Led tv को हम कैसे क्लीन करें, अपने स्मार्ट tv को हम कैसे क्लीन करें या फिर अपने 4K tv को कैसे क्लीन करें। हालांकि tv clean करने के लिए कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं, जैसे आप और भी चीज़ें क्लीन करते हैं वैसे ही Led tv को भी क्लीन कर सकते हैं। लेकिन डेफिनेटली Led tv को क्लीन करते टाइम पे आपको कुछ चीज़ें ज़रूर से ध्यान में रखनी चाहिए। कई बार लोग पूछते हैं कि हम कौन सा लिक्विड क्लीनर अपने tv को क्लीन करने के लिए यूज़ करें। तो मेरे पास में ये 4K tv है, आज इसे मैं क्लीन करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से मैं इस tv को क्लीन करने जा रहा हूँ और साथ में मैं आपको ये भी बताता जाऊँगा कि tv clean करते टाइम पे आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए देर किस बात की है, शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अपने Led tv को क्लीन करने के लिए मैं सिर्फ दो ही चीज़ें यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। एक ही काफ़ी सॉफ्ट सा ब्रश है मेरे पास में, तो जो लैपटॉप और कंप्यूटर वगैरह रिपेयर करते हैं तो उनके पास से मैंने ये परचेज़ किया है। वो लोग कंप्यूटर के मदरबोर्ड और लैपटॉप के मदरबोर्ड को क्लीन करने के लिए, उसकी डस्ट वगैरह हटाने के लिए इसको यूज़ करते हैं। और दूसरा मेरे पास में काफ़ी सॉफ्ट ये कपड़ा सा है, तो ये दिल्ली में मैं रहता हूँ तो यहाँ पर रेड लाइट पे ये सेल होते हैं, काफ़ी बड़ा सा होता है ये, ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाता है, काफ़ी सॉफ्ट रहता है और काफ़ी टाइम तक इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसकी जगह आप कोई माइक्रो फाइबर क्लॉथ भी यूज़ कर सकते हैं और कोई भी सॉफ्ट क्लॉथ आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। और ये बिल्कुल ड्राई ही होना चाहिए, इसको आपको पानी वगैरह में गीला करके इसको नहीं रखना है। बात करें किसी भी लिक्विड क्लीनर के लिए कि आपको कौन सा लिक्विड क्लीनर इस पे यूज़ करना चाहिए, तो देखिए tv को क्लीन करने के लिए, tv की स्क्रीन को क्लीन करने के लिए किसी भी तरीके का लिक्विड क्लीनर आप यूज़ ना करें। मार्केट में डेफिनेटली आपको हो सकता है कि मिल जाए, लेकिन आप उनको बिल्कुल भी परचेज़ ना करें। आपके पास में आपके मोबाइल की स्क्रीन क्लीन करने का लिक्विड क्लीनर है या फिर लैपटॉप की स्क्रीन क्लीन करने का लिक्विड क्लीनर है, तो किसी भी क्लीनर को आपको tv पे यूज़ नहीं करना है। tv की जो स्क्रीन होती है इसके ऊपर एक पोलराइज्ड फिल्म लगी होती है जो कि एक प्लास्टिक की ही बनी हुई होती है। अगर आप उस पर किसी भी तरीके का क्लीनर यूज़ करेंगे तो हो सकता है उस पोलराइज्ड फिल्म को वो क्लीनर डैमेज कर दे, वहाँ पे उससे कुछ स्क्रैचेस आ जाए, वहाँ पे उसका जो कलर वगैरह है वो थोड़े से फेड हो जाएं, क्योंकि अगर पोलराइज्ड फिल्म आपकी ख़राब हो गई तो आपको उतने ही एरिया में फिर ग्राफिक्स नज़र नहीं आएंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है, किसी भी तरीके का क्लीनर और कोई भी वाटर वगैरह आपको यूज़ नहीं करना है। बहुत ही कम आपको वाटर यूज़ करना है, वो भी कब यूज़ करना है वो आगे मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए अब इसको मैं क्लीन करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप ये tv देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ये कुछ ब्लैक डॉट से नज़र आ रहे होंगे, तो एक्चुअल में ये वेलक्रो है। तो इस वेलक्रो से मैंने यहाँ पर एक स्क्रीन गार्ड को हैंग किया हुआ है और ये स्क्रीन गार्ड मैंने खुद बनाया है। मेरा जो बेटा है वो अपने टॉय वगैरह इस पर मारता रहता है tv देखते देखते, तो डर लगता है कहीं इसका जो पैनल है वो डैमेज ना हो जाए। लेकिन अब ये जो है काफ़ी सॉलिड हो गया है और ये बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा। इस स्क्रीन गार्ड को बनाने का पूरा वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है ऑलरेडी, वो वीडियो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने ये बनाया है। 55 इंच का ये tv है और करीब 1100-1200 रुपये में ये स्क्रीन गार्ड बन जाता है। अगर आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं तो आपको डेफिनेटली ये स्क्रीन गार्ड बनाकर लगाना चाहिए, क्योंकि tv के जो पैनल हैं वो आजकल काफ़ी कॉस्टली हो गए हैं। पहले जो पैनल बीस पच्चीस हज़ार में मिल जाता था वो आज के टाइम में करीब तीस से पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास में मिल रहा है। तो इस बात का ख्याल रखें, इससे आपका पैनल जो है वो डैमेज नहीं होगा और काफ़ी यहाँ पर सॉलिड ये हो जाता है। तो पहले मैं इसको रिमूव कर लेता हूँ और इसका एक फ़ायदा ये भी रहता है कि आपका जो इंटरनल पैनल है उसमें कोई डस्ट वगैरह नहीं जाती है। तो आप देखेंगे ये पूरा ट्रांसपेरेंट एक शीट है और बिल्कुल ही ट्रांसपेरेंट है, आपको ये नज़र भी नहीं आएगा कि ये कोई शीशा, और ये फ्लेक्सिबल होता है, ये टूटता नहीं है बिल्कुल भी। अगर ये गिर भी जाए तब भी ये टूटता नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छा होता है। इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं करीब फोर एम एम की इसकी ये थिकनेस है। तो इसको रखता हूँ मैं साइड में। तो यहाँ पर ये tv है। अब यहाँ पर जो इसकी एजेस हैं तो इस एजेस में जो है वो डस्ट वगैरह जो जमा हो जाती है, तो ये जो सॉफ्ट ब्रश होता है तो इससे हम इसकी जो डस्ट वगैरह है उसको यहाँ से क्लीन कर लेना चाहिए। आप चाहें तो कपड़े वगैरह से कर सकते हैं, लेकिन कपड़ा जो है सो ठीक से इसकी डस्ट को यहाँ से क्लीन नहीं कर पाता है। तो आप देखेंगे कि ये डस्ट वगैरह यहाँ से होती है तो इससे बड़ी आसानी से जो है ये क्लीन हो जाती है। तो यहाँ पर इसकी जो एजेस हैं इससे आपको इस सॉफ्ट ब्रश से इसको क्लीन कर लेना है। तो यहाँ पे जो है काफ़ी सारी डस्ट आई हुई है, तो इसको मैं यहाँ पर क्लीन कर लेता हूँ। और एक बार जब भी आप किसी भी कपड़े से क्लीन करने जा रहे हो तो उसको आप चेक कर लें कि उसमें कोई पिन वगैरह तो नहीं रह गई है, कुछ ऐसी कील या कोई भी ऐसा हार्ड चीज़ तो उसमें नहीं लगी हुई है कि जो आपके पैनल को कहीं स्क्रैच ना कर दे। क्योंकि एक बार मेरे साथ ऐसा हो चुका है, एक सेफ्टी पिन जो है वो कपड़े में लगी हुई रह गई थी और एक 32 इंच का tv था, उसको मैं क्लीन करने के लिए जैसे ही मैंने किया तो एक पूरी लंबे ऐसे मैंने किया और एक पूरी लंबी सी जो है स्क्रैच उस पर बन गई थी उस पिन की वजह से। तो उसके बाद मैं हमेशा अपने जो कपड़ा है उसको चेक कर लेता हूँ कि कुछ उसमें ऐसी चीज़ तो नहीं है जो tv की स्क्रीन को डैमेज कर दे। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ये स्पॉट सा नज़र आ रहा है यहाँ पर, तो आप इसको ऐसे हल्की सी फिंगर से इसको क्लीन कर सकते हैं। और भी अगर आपको कुछ यहाँ पर ऐसा दिखता है तो उसको भी आप ऐसे हल्का सा फिंगर से आप उसको क्लीन कर सकते हैं।
अब देखिए कभी-कभी क्या होता है कि इस तरीके के जो स्पॉट हैं वो छोटे-मोटे स्पॉट लग जाते हैं स्क्रीन पे, तो आप इसको जो कपड़े से साफ़ अक्सर नहीं हो पाते हैं, हम इसको साफ़ करने की कोशिश करते हैं तो वो इस तरीके से क्लीन नहीं हो पाते हैं। या जो मक्खी वगैरह होती हैं वो यहाँ पर आकर कुछ गंदगी कर देती हैं तो उसकी भी जो स्पॉट है वो छुटते नहीं हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हल्का सा जो है एक बस इस तरीके से जो कपड़ा है उसको बस डिप करना है पानी में, बहुत हल्का सा, और उसको भी बिल्कुल ख़त्म कर देना है। और उतने ही स्पेस को सिर्फ बस हल्के से इस तरीके से करना है ताकि पूरे पैनल पे कहीं भी कोई पानी वगैरह ना जाए। बस उतना ही स्पेस को आप इस तरीके से फिर क्लीन कर सकते हैं और जो स्पॉट है वो यहाँ से बिल्कुल साफ़ फिर हो जाता है। तो कोई भी इस तरीके का स्पॉट लगा हुआ है तो आप इस पर कोई लिक्विड क्लीनर यूज़ ना करें। तो देखेंगे तो tv की स्क्रीन जो है वो यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लीन मैंने कर दी है। और tv की जो बैक साइड होती है तो उस पर भी आप किसी भी तरीके का क्लीनर यूज़ ना करें, उसको भी आप सूखे कपड़े से ही साफ़ करें। और इसका tv का जो वॉल माउंट है तो मेरा ये फ्लेक्सिबल है, इसको अप डाउन और ये फोर साइड मूव हो जाता है। तो ये जो ये जो इसमें प्लाई ये लगाई है मैंने और इस पर अपना tv को मैंने लगाया हुआ है, ये मैंने खुद ही बनाया था। और यहाँ पर आप बैक साइड में देख सकते हैं ये मैंने लेमिनेशन लगाई हुई है, तो जो जो पोर्ट मेरे यूज़ में नहीं है उसके ऊपर मैंने ये लेमिनेशन लगा दी है ताकि मॉइस्चर की वजह से इन पे जंक वगैरह ना आए। अगर ये खाली खुले हुए रहते हैं तो उन पर जंक आने लगती है, तो मैंने इसके ऊपर ये लेमिनेशन लगाकर रखी हुई है। तो ये जो स्क्रीन गार्ड है वो मैंने फिर से यहाँ पर लगा दिया है और इसको भी मैं यहाँ से क्लीन कर देता हूँ। और इसको मैं पानी वगैरह से भी साफ़ कर सकता हूँ, उसमें कोई मुझे पानी से साफ़ करने में प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये काफ़ी प्लास्टिक की शीट होती है और इसको क्लीन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स अभी आपने देखा मैंने अपने tv को पूरी तरीके से क्लीन कर लिया है और किसी भी तरीके का कोई लिक्विड क्लीनर या फिर मैंने केमिकल कोई यूज़ नहीं किया, सिर्फ एक सूखे कपड़े से और एक ब्रश की हेल्प से ही मैंने अपने tv को क्लीन किया। काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि जो मोबाइल की स्क्रीन को क्लीन करने के लिए क्लीनर यूज़ किया जाता है, क्या उससे हम tv की स्क्रीन को क्लीन कर सकते हैं? तो देखिए, जो मोबाइल की स्क्रीन होती है, जो मोबाइल का डिस्प्ले होता है वो अंदर होता है और उसके ऊपर एक हार्ड ग्लास की लेयर लगी होती है।
उस पर किसी भी तरीके का लिक्विड क्लीनर यूज़ करने से उसको कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन टीवी के पैनल के ऊपर कोई हार्ड ग्लास की लेयर नहीं होती है, पोलराइज्ड फिल्म होती है जो कि लिक्विड क्लीनर या किसी भी तरीके के केमिकल से डैमेज हो सकती है। और अगर एक बार पोलराइज्ड फिल्म उसकी डैमेज हो गई तो आपको पूरा पैनल चेंज कराना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी मुश्किल से फिर वो पोलराइज्ड फिल्म मिलेगी। और कुछ लोग उस पोलराइज्ड फिल्म को रिप्लेस कर देते हैं, लेकिन फिर वो बात उसमें नहीं आ पाती है जो पुराने पैनल में होती है। तो इस चीज़ से आपको बचना चाहिए, किसी भी तरीके का क्लीनर आपको यूज़ नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी एक सूखे कपड़े से और एक ब्रश की हेल्प से ही अपने टीवी को क्लीन करें। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।